हेलो बच्चों, आज का हमारा सवाल है क्षैतिज से 60 डिग्री के कोण पर एक तोप के गोले को 200 मीटर प्रति सेकंड के वेग से दागा जाता है। यह अपनी उड़ान के महत्तम बिंदु पर तीन बराबर हिस्सों में बंट जाता है, जिसमें एक ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर 100 मीटर प्रति सेकंड व एक ऊर्ध्वाधर नीचे की ओर 100 मीटर प्रति सेकंड के वेग से गिरता है। तीसरे टुकड़े का वेग है। ठीक है, हमें चार ऑप्शन दिए गए, सही ऑप्शन हमें बताना है। अब देखिए, हमारा टुकड़ा हम मान सकते हैं एम द्रव्यमान का था और इसको हमने क्या किया है, 200 मीटर प्रति सेकंड के वेग से और 60 डिग्री पर प्रक्षेपित किया है। तो महत्तम बिंदु पे इसका वेग कितना होगा, 200 कॉस 60 के बराबर होगा, क्योंकि अंतिम या उच्चतम बिंदु या महत्तम बिंदु पर क्या होता है, ऊर्ध्वाधर वेग शून्य हो जाता है, केवल क्षैतिज वेग बचता है। तो 200 गुणा कॉस 60 का मान कितना होता है, एक बटा दो, तो वेग कितना आ गया, 100 मीटर प्रति सेकंड आ गया। यहाँ पर ये टूट जाता है। अब देखिए, टूटना एक आंतरिक प्रक्रिया है, इसलिए कोई बाह्य बल नहीं लगेगा, इसलिए हमारा क्या होगा, संवेग संरक्षित रहेगा। तो प्रारंभिक संवेग कितना है, m गुणा 100 के बराबर। अब यह तीन टुकड़ों में टूटता है, हमें बताया गया है तीन टुकड़ों में टूटता है, एक ऊपर की ओर एक नीचे की ओर जाता है। अब देखिए, m बटा तीन के तीन टुकड़े हैं, एक जा रहा है ऊपर की ओर, इसका वेग है 100 और जे डायरेक्शन में, एक जा रहा है नीचे की ओर, m बटा तीन द्रव्यमान का, उसका वेग कितना है, 100 है माइनस जे डायरेक्शन में। और तीसरा हम मान लेते हैं m बटा तीन द्रव्यमान का है और वो जा रहा है v वेग से, जो कि हमें निकालना है। तो m गुणा हंड्रेड। अब देखिए ये किस दिशा में जा रहा था, प्रारंभिक क्षैतिज दिशा में ही जा रहा था, तो m गुणा हंड्रेड आई बराबर क्या हो जाएगा, m बटा तीन। जो ऊपर की तरफ जा रहा है वो क्या होगा, सौ जे दिशा में, प्लस जो नीचे की तरफ जा रहा है वो कितना होगा, m बटा तीन सौ और माइनस जे दिशा में प्लस m बटा तीन, और ये जा रहा है v वेग से जो हमें निकालना है। अब देखिए m m m m cut गया और सौ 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 नहीं कर सकता क्योंकि सौ हमारा v में नहीं है। अब देखिए हम क्या कर सकते हैं, दोनों तरफ तीन से गुणा कर सकते हैं, तो तीन सौ आई बराबर कितना हो गया, सौ जे प्लस, अब ये माइनस का सौ जे हो जाएगा, माइनस का सौ जे और प्लस वी वेक्टर, ये दोनों कट गए तो वी वेक्टर का मान कितना आ गया, 300 आई के बराबर आ गया। और इसका अगर हम परिमाण निकालें तो कितना आएगा, 300 के बराबर ही आएगा। तो ये 300 मीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से कहाँ जाएगा, क्षैतिज दिशा में ही जाएगा, क्योंकि इसकी दिशा कौन सी थी, आई दिशा थी। आई क्या है, क्षैतिज दिशा है। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, बी ऑप्शन सही होगा। आशा है आपको सॉल्यूशन पसंद आया होगा। धन्यवाद।